हाई और बेहनों आजकल देश और दुनिया में मोदी की गारंटी की बहुत चर्चा है और रेवाडी तो मोदी की गारंटी का सबसे पहला गवा है यहां प्यम पत्के उमिद्वार के रूप में मैंने देश को कुछ गारंटियां दी थी देश की इच्छा थी कि दुनिया में भारत की साख बड़े यह हमने करके दिखाया है कि देश की इच्छा थी क्या योध्या में प्रभु राम का भव्य मंदिर का निर्माण हो आज पूरा देश भव्य राम मंदिर में विराजे राम लला के दर्शन कर रहा है और तो और कॉंग्रेस के लोग जो लोग हमारे वगवान राम को कालपनिक बताते से जो कभी नहीं चाहते से कि अयोध्या में प्रभु राम का मंदिर बने वो भी अब जाय सिया राम बोलने लगे है साथियों कॉंग्रेस ने दसकों तक जम्मु कश्मीर से आर्टिकल तिन सो सत्तर हटाने पर रोड़े अटकाए थे मैंने आपको गारंटी दी थी कि जम्मु कश्मीर से आर्टिकल तिन सो सत्तर हटा कर रहूंगा आज कॉंग्रेस की लाग कोशिश के बावजोत आर्टिकल तिन सो सत्तर इतिहास के पन्नों में खो गया है आज जम्मु कश्मीर में महिलाओं दलीतों पीछडों आदिवासियों को उनके हक मिलने लगे है इसलिए ही तो लोगों ने एक और संकल्प लिया है और जनता जनारदन कह रही हैं आप लोग कह रहे हैं जिसने जिसने तिन सो सत्तर हटाया उस बीजेपी का तीका तीन सो सत्तर सिटों से होगा बीजेपी के तिन सो सत्तर ही पहुचाएंगे एंडिये को चार सो पार साथियों यही रिवाडी में मैंने पूर्वस सैनिकों को वन रैंक वन पैंशन लागू करने की गारंटी दी थी कॉंग्रेस वाले सिरफ पांसो करोड रुपिय दिखाकर वन रैंक वन पैंशन लागू करने का जूट बोलते थे रिवाडी की वी धरा से लिया गया वो संकल्प मैंने आपके हांसिरवाद से पूरा किया अभी तक वार ओपी के तहएट वन रैंक वन पैंशन के तहएट पूर्वस सैनिकों को करीब करीब एक लाग करोड रुपिय मिल चुके हैं और इसके बड़े लाभारती हर्याना के भी पूर्वसैनिक रहे हैं सिप रेवाडी के ही सैनिक परिवारों की बात करो तो उन्हें ओ और ओपी से छैसो करोड रुपिय से जादा मिले हैं आप मुझे बताईए जितना पैसा रेवाडी के सैनिक परिवारों को मिल ला है उससे भी कम कॉंग्रेस ने पूरे देश के पूरवसैनिकों के लिए बजेट में रखा था सिर्फ 500 करोड ऐसे जूट और दोखे बाजी के कारण ही कॉंग्रेस को देश ने नकार दिया है साथियों मैंने रेवाडी बात्यों को हर्याना के परिजनों को यहां एम्स बनाने की भी गारंटी दी थी आज यहां एम्स के निर्मान की प्रक्रिया शुरू हो गई है और हमारे राविद्र जीतो इस काम के लिए लगातार वो बोलते कम है लेकिन जो तै करें उसके पीछे लगे रहते हैं आज एम्स का सेलान ने अस हुआ है तो मेरी गारंटी की और मैं आपको कहूंगा कि आज उसका सिलान न्यास किया है और लोग कारपन भी हमीं करेंगे और इससे आपको बहतर इलाज भी मिलेगा युवाओं को डॉक्टर बनने का आउसर भी मिलेगा और रोजगार स्वरोजगार के भी अनेक आउसर बनेगे रिवाडी में देश का बाइसवा एम्स बन रहा है पिछले दस वर्सों में पंदरा नए एम्स स्विक्रुत किये जा चुके हैं आजादी के बाद से लेकर 2014 तक देश में करीब तीन सो असी मेडिकल कॉलेज बने थे बीते दस वर्सों में तीन सो से अधिक नए मेडिकल कॉलेज बने है हर याना में भी हर जिले में कम से कम एक मेडिकल कॉलेज बनाने का काम तेजी से चल रहा है